हमारे देश में महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात की जाती है। नगनकर पंचायत की बैठक में पीटा गया और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि उसका वीडियो भी बना कर शोशल मीटिया पर वारल कर दिया गया है दरसल महिला का शादी के बाद भी किसी से प्रेम प्रसंग चल रहा था इसलिए महिला को पंचायत में नगनकर पीटा गया वही पुलिस ने महिला को अस्पतार में भरती कराया और मामले की चांच की जा रही है यह पूरा मामला गाउं की सिलासी सभाका है अंचायत में महिला के साथ सिर्फ मारपीठी नहीं की गई बल्कि उसे गाउं में चारों तरब घुमाया भी गया और तस्वीरे भी शोशल मीडि पर वारल करती गई, दरसल पुलस के मुदाबिब महिला का किसी और से संबन था और वो पती को छूड कर किसी और के साथ रहने चली गई थी, लेकिन जब वहाँ भी बात नहीं बनी तो महिला का जगड़ा हो गया और महिला छे महिने बाद वापस अपने पती के पास आ गई लेकिन गाउं के बुज़ुर्गों को इस बात से नाराजगी थी और गाउं के बुज़ुर्गों के कहने पर महिला और उसके पती को मानसिक और शाररी क्रूप से पतारित किया गया उसके बाद बुजूर्गों ने आदी वासी दमपती को गुरुवाद दुपहर को सिलासी सभा में शामिल खोने का निर्टेश दिया उसके अनुसा गुरुवाद की रात प्रतारित महिला और उसका पती काउं की बैठक में पहुंचे वहीं महिला के पती को समाज से भार रहने की हितायत दी गई आरोप है कि सिलासी बैठक के दौरान सबसे पहरे उस बरसाती रात में महिला को पीटा गया फिर बैठक में मौजू गाउं के यूवकों ने एक एक तर पीडित महिला के शरील से सारे कपड़े फार दिये फिर अंधेरी रात में उसे गाउं में घुमाया गया और उसका वीडियो भी बनाया गया बाद में यूवकों ने उसे शोशल मीडिया पर अप्लूट कर दिया और अविवार दोपहर तक उस शर्मनाग घटना की तस्वीरे शोशल मीडिया पर वारल होने लगी शोशल मीडिया पर इन तस्वीरों के वारल होने के बाद से जिले के लोग हैरान है हाला कि इस पूरी ख़बर की निउस्वल इंडिया पुष्टी नहीं करता है कुछ रिपोर्ट्स के अधार पर ये खबर बताई जा रही है लेकिन ऐसे में अगर ये ख़बर सच है तो सवाल ये उड़ता है कि पंचायत को गाउं के फैसले लेने का हग जरूर होता है लेकर पंचायत को ये हग इससे दिया कि वो एक महिला के साथ बरबरता करे और ऐसे शर्मनाक हरकत करे जब हमारे देश में महिलाओं की सुरक्षा की बात की जाती है तो फिर क्यों आज भी महिला के साथ ऐसी हरकते की जाती है ये ये रोर रिपोर्ट निउस वर्ल इंडिया